लिटिल भीम डल्दी से चांद को लेकर भाग रहा होता है तब ही इनको किजने में डाल देते हैं तो वो फिर से निकलने लगता है वो फिर से चांद को फिर से सांप पकड़ लेता है तो लिटिल भीम रुख जाता है और उसे पकड़ लेता है जब तो वो है लिटिल भीम एक तीर उठाकर उस सापको मार देता है तब चांद नीचे गिजाता है और लिटिल भीम चांद को लेकर चल देता है और यह लोग आपस में लड़ने लगते हैं जब भाग आते हैं तो यह सीटी बजा देता है जिसकी वजह से उसके सहें तो सहनी काने के बाद दोस्तों यह कर सिर्ठ भी उड़ा कर उसके मेहल को भी उड़ा डाला जिसकी वजह से यह लोग बचकर निकल गए और रात में सोने लगे रात हो च्छुकी थी लिटिल भीम सो रहा था है वो लिव कर नचैला बाहर बाहर निकलने के बाद और में घर के बाहर नचान देखने गया तब य देखा कि उसका दोस्त वहाँ पे चंद्रमा पैठा था।